What's up guys, welcome back once again, so दोस्तों आज हम लोग first love का second episode explain करने जा रहे हैं, तो इसे explain करने से पहले मैं आपको पिछले episode का थोला सारी cap दे देता हूँ, जहां हमने देखा था कि नामिकी ने यूई से अपने दिल की बात कह दी थी, वहीं present में नामिकी को यूई दिख जाती है, लेकिन इस ये सुनकर बहुत खुश होती है और ready होने लगती है, अब इनकी love story देखकर यूई की मा भी बहुत खुश होती है और उसे चिलहाने लगती है, वेल कहानी फिर से present में आती है और हम देखती है कि यूई भी ready हो रही है क्योंकि आज फिर से वो अपने बेटी से मिलने जा रह लगता है क्योंकि पिछली बार उसने यूई को टेक्सी चलाते हुए देखा, वो चाहता है कि उसे कैसी भी करके यूई एक बार दुबारा दिख जाए या फिर वो उसे मिल जाए, लेकिन इससे कोई फायदा नहीं होता, अब इसी वीच उसके आफिस के बाहर एक लड़की डांस करने लगती है, वो डेली आकर यहां डांस करती थी और यह जगां उसे बहुत पसंद होती है, अब नामिकी उसे देखने जाता है कि आकर वो लड़की कौन है जो डेली यहां आ जाती है, अक्शल में दोस्तों यह लड़की कोई ओन नहीं बलकि यूटा होती है, यह वही ललकी थी जिसे योई का बेटा तुजूरू प्यार करता है और मिलना चाहता है वेल नामी कि जैसे ही उसके पास जाता है वो ललकी वहाँ से भाग जाती है अगले सीन में हम तुजूरू को अपने डाट के साथ डिनर करते हुए देखते हैं उसके डाट एक सर्जन है और कोनी आगे बढ़ती है नामी की अपने ओफिस में है तब ही उसका ध्यान उसके कलीग पर जाता है जो कि रेडियो की मदद से दूसरों को सुन सकता है और यह देखकर नामी की को एक आइडिया आता है कि इसकी मदद से वो यूई को ढूंड सकता है लेकिन इस पूरे शहर मे 20 लाक लोग रहते हैं और इसमें इसे यूई को ढूंड पाना बहुत ही जादा मुश्किल है लेकिन जैसे कि हम जानते हैं कि प्यार में बहुत ताकत होती है और यह तो बहुत ही छोटी सी बात है अब नामी की अपने काम पलग जाता है वो पूरे दिन उसी रेडियो से चि प्यार शुरू होता है अब वो दोनों एक बीश पर जाते हैं टाइमें स्पन करने के लिए जहां नामी की विसे पूछता है कि तुम्हें पता है कि ऐसे लोगों को मिलने का चांस जिसमें कुछ भी कॉमन हो वो होता है 2,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00, एक और बेस्ट फ्रेंट बनने का चांस होता है 200 करोल में से एक और अगर बात हो जीवन साथी बनने की तो वो होता है 600 करोल लोगों में से सिर्फ एक वाव तो आप समझ गया होंगे कि नामी की और यूई कितना जादा लखी है नामी की का इतना प्यार देकर यूई बहुत खुश होती है अब कहानी फिर से प्रेजन में आती है और नामी की रेडियो सुनते सुनते सो जाता है लेकिन तब ही उसे एक आवाज सुनाई देती है और ये सुनते ही वो समझ जाता है कि ये यूई है वो तुरंत ही अपने कलीग को ये बात बताता है इधर अगले सीन में हम यूई को देखते हैं जो अपने फ्रेंड और कलीग उतारू से मिलती है जो कि बहुत शरीफ टाइप का बंदा होता है और शर्मीला भी होता है अब यूई को देखते हैं अपनी बुराईया करने लगता है कि मैं अतना अनलकी हूँ कि बारिश में आते ही जॉब क्यों कर रही हो लेकं यूई उसे कुछ बताने से डरती है तो टारू कहता है कि मुझे लगता है कि कोई खटना जिसे तुम्हारे जीवन पर असर डालाए किसी से ऐसी मुलाकार जिसने तुम्हें पूरी तरह से बदल दिया हूँ लेकिन यूई यहाँ पर किसमत जैसी चीज पर यकीन नहीं करती और तब उतारू कहता है कि तुमने टाटानिक तो देखी होगी वो जैक था जो रोज के लिए सबसे खास बन गया था लेकिन यूई उसे जूट बोलती है कि मैंने टाटानिक फिल्म नहीं देखी है अब अगले सीन में आमकी को देखते हैं जो ओफिस से घरा चुका है और वहां हम पहली बार उसकी गल्फिन को देखते हैं जो की टाटानिक फिल्म देख रही होती है अब फिल्म खतम होने के बाद वो दोनों बाहर आते हैं तो वहीं टैटानिक का आइकॉनिक सीन ट्राई करते हैं जो जैक और रोज ने किया था और अपनी कहानी को यादगार बनाते हैं अब एक दिन यूई छत पर बैठी होती है और तभी वहाँ नामिकी आता है यूई अपना फेवरेट सॉंग सुन रही है जिसका नाम है फस्स लव यहाँ दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं और पहला किस करते हैं तो यूई कहती है कि सिक्रेट किस में ला रही है तो नामिकी कहता है कि फ्लेवर कहना ज़्यादा अच्छा रहेगा कहानी फिर से प्रेजन में आती है जहाँ पर नामिकी अपने आफिस के बाहर एक लड़के को दीखता है ये कोई और नहीं बलकि तुजूरू होता है जो कि यूई का बेटा था तुजूरू यहाँ पर यूटा का इंतिजार कराता था कि उसे एक बार मल सके अब दोस्तों यहाँ पर तुजूरू को देखकर नामिकी को अपना बचपन दिखता है इसलिए वो उसके प्यार से मिलाने में उसकी मदद करता है उसे कहता है कि आज वो नहीं आएगी तुम्हें सैटरडे इवनिंग में आना चाहिए जब मेरे शिफ्ट हो तभी आना अब फाइनली सैटरडे आ जाता है और तुजूरू अपने डाट से छुपकर यूटा से मिलने जाता है और नामिकी उसे फाइनली यूटा के सामने ले जाकर खड़ा कर देता है जिसे आज तक वो सिर्फ अपनी स्क्रीन में देख रहा था उसे देखकर वो पूरी तरह से उसमें खोज जाता है अब नामिकी उन दोनों की दोस्ती कराता है यूटा को पता चलता है कि तुजूरू वही ललका है जो सबसे पहले उसकी वीडियो लाइक और कॉमेंट करता है तो आप हमारी वीडियो लाइक और कॉमेंट कब करेंगे अभी करिए और ये जानकर वो बहुत खुश होती है और यहां से एक और लवी स्टोरी की शुरुआत होती है अब रात में तुजूरू एक और सौंग को कंपूस करता है और अपनी मॉम को भीशता है जिससे सुनकर वो बहुत खुश होती है और उसे धेर सारे हट भीशती है अब अगले दिन वो और उसकी मॉम फिर से मिलते हैं दोनों एक रेस्टॉरू जाते हैं लंच करने के लिए और बातों बातों में यूई को बता चलता है कि तुजूरू को आज यूता से मिलने जाना है लेकिन वो उसकी वज़े से नहीं जा पा रहा है इसलिए वो से जूट बोलती है कि मुझे एक मूवी देखने जाना है तुम जाओ यूटा से मिलने के लिए अब महीने में सिर्फ एक दिन वो तुजूरू से मिलती है लेकिन फिर भी उसने तुजूरू को भेज़ दिया क्योंकि एक मा ऐसी होती है वो नहीं चाहती कि उसका बीटे का दिल तूटे अब तुजूरू यूटा से मिलता है और उसे भी अपना बनाया हुआ सौंग सुनाता है जिसे सुनकर वो बहुत खुश होती है कहानी आगे बढ़ती है अब इंतिजार करते हुए रात हो चुकी थी और याँ तुजूरू अपनी मा को उससे इंट्रिड्यूस करवाता है अब यूई उसका शुक्रिया करती है लेकिन इतने सालों बाद वो यूई को देखकर बहुत कुछ कहना चाहता है लेकिन कहना ही बाता है क्योंकि उसके लिए वो अंजान है अब यूई को अपने से दूर जाता हुआ देखकर नामिकी की आँखों में आसु आ जाता है ऐसा लग रहाता कि उसका सारा आतीद उसके सामने आ गया हो और इसी के साथ यह भी सूर यहीं खतम हो जाता है अब दोस्तों यूई नामिकी को क्यों पहचान नहीं भाई यह हमें आगे पता चलेगा वेल आगे कहानिया और जादा मज़दार होने वाली है तो आपको यह क्यूट लव स्टोरी कैसे लग रहे है नीचे कॉमन करके ज़रू बताएगा और सब्सक्राइब करना हो भूलेगा मिलते हैं आपसे लिडियो में थांगे सो मुच वाचिंग पीस आउट अब बताएशपार बा04 पीस आपसे लिड़ है कह भूलेगा करूलेगा प्यूलें प्यूलें गवसितनीक टर सब्सक्राइब पीस आपसे लिवाचे इनक्राइब कैस्राइब रट बताव बताव झाल झाल